नमस्कार दोस्तों आपके वीच पुना में परविंद गुमार भर्मा सच्छिडिक परमार्जाता उत्रप्रदेश राजासी टंडन मुक्ट विश्विद्याले प्रयाग राज जो पिछला वीडियो बनाया था उसकी कड़ी में दूसरी जो वीडियो में बनाने जा रहा हूं आप लोगों के लिए उसमें थोड़ा बिलंभ है उसलिए मैं छमा प्रार्थी आज की वीडियो में हम लोग कुछ इस्पेसल डिसकस करने की कोशिस करेंगे जो आपको में कि लाबदायक साबीत हो सकता है हमारे जहन में हमारे धारणा में हमेसा इăm यह बना रहता है कि पिछली वीडियो में बता था बिसेश सिच्छा क्या लेकिन जब हम बैद करते हैं तो हम कहीने कहीन एक अइक दिभ्यांगता को लेकरके एक करिम द्रिष्टिकोन को ले करकर अपने शंक्वित धारणा बंज जाते हैं कि मतल rubbish सबच्चा हो गातों कि बाठीय करेख सब्सक्राइब तो आपको थोड़ा सा ड॰िक जरूर करेगा कि जब सब्सक्राइब करेकाए कि इन बच्वों के अलावा ऐसी क्या चीज़े हैं जो उनको विशेश बनाती हैं विशेश इच्छा में विशेश क्या है आईए हम इसकड़ी को बिंदू बार समझने की कोशिस करते हैं तो आईए हम रेखने का प्रयास करते हैं कि वह कौन-कौन से बिंदू है जिससे की इस्पेसल में इस्पेसल होता है तो सबसे पहला विंदू है कि रेगुलर क्लास टीचर आई हम इनके मध्यम से यह समझने की कोशिस करते हैं कि जो क्लास्रूम में एक टीचर है वह रेगुलर इन बच्चों के साथ काम कर रहा है लेकिन कुछ शीज़ें ऐसी होती है कि है लेकिन जो समाने टीचर है यह समान बच्चों के साथ काम कर रहा है वह यह नहीं संचवाता है कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो उनके समझने की चंटा या फिर कम हो सकती है तो कम होती है तो बात हो समझ लेते हैं कि हां कम है तो उसको कुछ विसेस तरीके से चाहे सक्श inaciej सबस्टारा रूप हम देखते हैं special educator के कि इस पेशल एज्यूकेटर से तत पर यह है कि जब कोई बच्चा समान से बहुत कम या फिर समान से बहुत अधिक हो जाता है तो उसको हम classroom में बैठा के टीचिंग तो करा सकते हैं पठन पाथन कार भी करा सकते हैं अपने जो करिकुलम में अपनी जो करिकुलम प्लानिंग है उसको भी हम पूरा कर सकते हैं लेकिन उन बच्चों को समझ में आये या फिर उन बच्चों के अधिगम में कोई परिवर्तन आये या फिर यूई प्रकार के लोगों के 21 प्रकार के बच्चों के जो सिछर की वीदी है वो अलग होती है तो इसलिए अलग-अलग waking जरूद की जरूरत होती है उनिहीं विषे सफ्ञड्यों के आधार पर उनिहें वी से सब्चों के साथ हम अपने पठन-पाठन के कारे को सुचारू रूप से करने का प्रयास करते हैं ताकि इन बच्चों को समझने में इन बच्चों को अपने अधिगम में इन बच्चों के जो पाठिकरम है उसको वह आसानी से समझ पाएं थोड़ी दिक्कते आती हैं कि वह समाने के तरह सारी चीजें तो नहीं कर सकता है लेकिन समानने के समीप जरूर जाके बैठ सकता है इसलिए हमारा जो इस्पेशल एड्यूकेशन है इस्पेशल में इस्पेशल होता है तीसरा हम देखते हैं है हमारा तीसरा है कि इती नरेंट टीचर है कि इती नरेंट टीचर मतलब परिभ्रामक टीचर शुल होता है वह आज पास के यह आज-पास से तात पर हैं कि एक जिल्य में एक जिले के अंदर एक ब्लाक में खें अंतर्गत जो इसकूल आते हैं उन्हें इस्कूलों में इस तरह के सिच्चकों का सिड्व एक Dell फिक्स होता है जो आसपास के जो स्कूल होते हैं उनमें जाकर के चिन्हित बच्चों को जो दिव्यांग बच्चे तो in सारीरिक या सच्छिक अनिया सच्छिक में पीचान करके उनके पठन में यहार जाकर व्यक्दिका ツाहयोग परदान करते हैं तो इन बच्चों के समझने और सीखने की जो छंता है निश्यतरूप प्रभावीत होती है प्रभावीत होने का मतलब हम सकारात्मक प्रभावी साथ बैठ कर काम करते हैं और जो सिच्छक इनके साथ अध्यना ध्यापन का कारे करता है उन सिच्छकों के साथ भी बैठ करके उनके प्लानिंग में मदद करते हैं ताकि समानी क्लासरूम में भी इन बच्छों के साथ जो लोग सिच्छा गान कर रहा है उनको कोई सी प्रकार की कोई समस्या का सामना करना ना पड़े इसलिए यह हमेशा उनके साथ जुड़ करके और साथ ही साथ इन बच्चों के साथ भी जुड़ करके इनके पठन पाठन को उन्नत बनाने का प्रयास करते हैं अगली कड़ी में हम देखत ताधपर यह होता है कि विशेश सिच्छा में विशेश रूप से विशेश अगयता हासिल किया होई वह किस तरीके के भ ses अगयता हातिक आपक के अनतरगत इन बच्चों को सिच्छित करने का जो एक strategy होता है इन बच्चों किस तरीके के teaching learning material के माध्यम से सिच्छित किया जा सकता है या फिर इन बच्चों के लिए कौन सी सिच्छा सिच्छड अधिगम सहायक समगरी ज्यादा उपयोगी साबित हो सकती है इस पर यह बहुत अच्छे तरीके से एक समान सिच्छा की मदद करते हैं और इन बच्चों के साथ जुड़ करके उनके मनों समाजिक इस सिती के साथ जुड़ करके उनकी सारीरिक अच्छमता को पहचान करके अनेक प्रकार के उपकरण अनेक के टूल्स का वो निर्माड करते हैं ताकि इनके जो सच्छिरिक प्रक्रिया है उसमें और सुगमता लाई जा सके और दिव्यांग बच्चे हैं वह आसानी से समान बच्चों के साथ समान वाता वरण में ही आसानी से सीखने में स्वयम को सच्छम बना पाएं अगली जो कड़ से क्लासरूम नहीं बैठा सकते तो उनके नीदान के लिए कुछ उपाय सोचने पड़ते हैं सबसे पहले उनको डियागनोस्टिक सेंटर भेचते हैं कि उनमें किस प्रकार की दिव्यांगता विद्यमान है उस दिव्यांगता के अधार पर उनको किस तरीके से सिच्छा प् समायत करने की हम कोशिस करते हैं लेकिन उस बिसे स्कूल में क्या वो पूरी तरीके से समायित हो रहा है या कौन सी समस्या आ रही है जो वो समाने स्कूल में समायित नहीं हो पा रहा पर इन बच्चों को आगे हम ले जाने की कोशिस करते हैं ताकि वो सच्छडिक रूप से स्वयम को सच्छ बना पाएं और अपनी जो आंतरिक छमता है उसको उजागर कर पाएं अगला बिंदू है इस वेसल सेल्फ कंटेंट क्लासेज इसमें इस प्रकार से हम अपने साथ ही बैठ करके अधिगम को और बेवसी तरीके से पूरा करना है तो इसके लिए हमें विशेश सिच्छक के साथ साथ विशेश करिकुलम और विशेश तरीके से उपकरण के और सकता पड़ती है उन तीनों के समावेशन के आधार पर जिस फिल्ड में जिस छेत्र में दि कुसी दिब्यांगता के अधार पर इनको सिच्छित करने का हम प्रयास करते हैं अगला हम देखते है स्पेस्ट ले सकूल कभी-कभी ऐसा होता है कि यह बच्चे जो होते हैं उनको पोरी तरीके से हम समान इसकूल में समानarea बच्चों की तरह समानी रूप से हम सिच्छित न है जिसमें केवल दिन में दिवसी जो दिवसी जो क्लासेज होते हैं बच्चा सुबह में इसे स्कूल में आएगा वहां अपना सिछड़ से संबंधित सारे कारे को संपन्न करेगा और उसके बाद पुनह साम को अपने माता-पिता के साथ जाके रहेगा इस तरीके से होता क्या है कि बच्चे पूरी तरीके से स्कूल में जब रहने लगते हैं माता-पिता से दूर रहने लगते हैं तो ऐसा नहीं कि दिव्यांगता के कारण उनको माता-पिता से दूर रखा जा रहा है तो उनमें बहुत सुधार होगा कभी-कभी इसके नाकरापनक पहलू भी नजरात करते हैं तो यह कि स्पेशल डे स्कूल की हम कलपना करते हैं इसमें कि एक ऐसा होगा जिसमें किवल सूबस लेके साम तक एक बच्चा इसकूल में रहेगा सारी सेच्छड़ गत्विधियों को संपन करेगा और साम को अपने माता-पिता के साथ रहने लगेगा अगली हमारी ही है हास्पीटल बाउंड इंस्ट्रक्शन विशे सिच्छा में इस तरीके की बहुत और सकता पड़ती है और सकता कैसे पड़ती है कभी-कभी देव्यांगता का जो छेत रहे इतना जटिल और ब्यापक होता है कि बच्चे को क्लास्रूम में सेच्छड़ी गत्विधियां कराने का औसर बहुत ही जटिल बना देता है उस जटिलता को कम करने के लिए कभी-कभी होता क्या है कि बच्चे को हास्पीटल में अस्पिटलाइज करना पड़ता है जब बच्चा हास्पीटल में होगा तो आप पूरी तरीके से उसको सैच्छडिक रूप से संपन कर हम विशेश सिच्छक के माध्यम से उसको सैच्छडिक गत्वियों कराने की कोशिस करते हैं ताकि बच्चे की जो सैच्छडिक उन्नती है उसमें कोई बाधा उत्पन्य नहों वो अपने जो सैच्छडिक प्रक्रियाएं हैं उन प्रक्रियाओं को पूरा करे तो उसके टिक टक का भी कार्या सोचारी रूस पर चले और बच्चे की सेच्छी गत्विदियां भी प्रभावित नहों जिससे की आगे जाकर कि उसको सेच्छी रूप से पिछड़ा पंच सेच्छी रूप से कमजोर महसूस करा है कभी कभी दिव्यांगता का जो छेत्र है वो इतना ब्यापक और इतना जटिल हो जाता है कि बच्चा घर से बाहर नहीं निकलेगा तो आप सुझ सकते हैं कि जब हम घर से बाहर नहीं निकलना है तो हम सिच्छा की कलपना कैसे करेंगे इसी धारणा को तोड़ने के लिए चीज़ करते हैं लेकिन उसमें बहुत सारी समस्याइं होती हैं उन समस्याओं को भी समझते हुए उन समस्याओं के निदान करते हुए उन समस्याओं को पर अपनी समझ बनाते हुए बिसे सिच्छक उन बच्चों को सिच्छित करने का प्रयास करता है लेकिन इसमें एक जो च्छड़ी गतविधियों में और किस तरीके के हम सहयोग परदान कर सकते हैं चाहे और इनको किस तरीके से सिच्छी थंद कर सकते हैं इसमें माता-पिता बच्चा और सिच्छक तीनों एक त्रिभुजाकार कड़ी के रूप में बंद जाते हैं कोई भी एक कड़ी थोड़ा सभी निस्क्रियता के रूप में परदर्सित करता है तो दो कड़ी अपने आप प्रभावित हो जाती है इसलिए हमें इस बात को भी समझना होगा कि जब हम एक सिच्छा के त्रि वातावरण में समान बच्चों के साथ सबको समाहित करते हुए उसके जो आंतरीक छमता है उसको कैसे विक्सित किया जाए या फिर उसके अंतर जो आंतरीक छमता है उसका कैसे उपयो किया जाए इसके लिए जो होम-based instruction है वो खासकर जादा महत्वपूर साबीत होता है और बच्चों के लिए मात्वपूर और लाबदायक साबित होता है इसी कड़ी में अगला जो हमारा है residential school कभी-कभी यह होता है कि बच्चे की दिबैंगता के कारण उसके समाज में उसके घर में उसके परिवायर में लोग उसको अस सुकरित कर देतें लेकिन असुकरित कर देने से यह उस बच्चे के विकास के पहलू शच्चदिक पहलू समाजिक पहलू वात्तावरन पहलू भागोली की सिती बदल जाएगी कभी नहीं बदलती है इस चीज को हमें समझने के लिए हमने ये कलपना की क्यों एक ऐसा स्कूल खोल दिया जाए क्यों एक ऐसे संस्था का निर्मार किया जाए जिसमें इन बच्चों को पूरी तरीके से रख करके इनकी संपूड विकास के उनके सर्वांगीड विकास की कलपना को हम क्यों उजागर करें इसके लिए हमारा रेजिडेंसियल स्कूल काम करता है इस रेजिडेंसियल स्कूल से तात पर यह है कि एक ऐसी संस्था एक ऐसा जगह जहां पर बच्चा पूरे दिन पूरे रात रह करके अपनी सच्छरीगत विधियों को पूरा करता है इसमें विशेष प्रकार के दिभ्यांगता के छेत्र के अलग अलग इसकूलों का निर्मान किया जैसे हम कह सकते हैं कि कोई बच्चा दृष्टी बाधित है तो उसको दृष्टी बाधिता के छेत्र में जो स्कूल कारे कर रहा है उस बच्चे की दाखला रहा है उस लिए उसे पुरिया होजा यह जाएगी यह नहीं प्रेटी प्रक्राइक भीज неё भीण जबर सकझे जाएगा लेकिन मातर कर देने से इनकी सच्षड क्रम laquelle doing यह थोड़ा कठिन लगता है कठिन इसलिए लगता है कि हमें इस रूप को समझना पड़ेगा कि मात्र केवल सैच्छिडिक संस्था में दाखिला करा देने से बच्चे की सैच्छिडिक प्रक्रिया में साकरात्मक सुधार हो यह थोड़ा सा असंबह लगता है असंबह या फिर उस विशेश तरीके से निर्मार करनी पड़ती है इन दोनों की कड़ी में हमें ये समझना पड़ता है कि हम कैसे इन बच्चों को सच्छिक रूप से मजबूत बनाएं और सच्छिक रूप से बच्चे मजबूत बनेंगे तो समाजिक रूप में कुछ अपनी बिठोंगे तब इन सारे बिंदूओं के माध्यम से हम आपको संचेपलों में यही समझना चाह रहे हैं कि जिस बच्चे की जो दिभ्यांगता की स्रड़ी है दिभ्यांगता की मात्रा है दिभ्यांगता की पहचान है उन दिभ्यांगता के आधार पर इन सारे बिंदूओं से जिस विंदू में बच्चेको ज़्यादा सहस्ता ज्यादा सुगमता और ज्यादा आपको दमित्रवत वातावरन बिकुशित कर एशना करें उस वाट इसमें से किसी एक को अपना करके हम बिशे सिच्छा के माध्यम से इन बच्चों को सहच्छ कुरप से उन्नत हम बना हैं तो इसमें हम यह समझने का प्रयास करते हैं कि बहुत सारे सिच्छा भी बहुत सारे नीतियां हमा इस तरीके से निर्माण गई जा रही हैं ताकि बच्चे में कोशी भी तरीके का प्रिथकता का भाव उत्पन नहों वह अपने आपको अलग महसूस ना करें इस वर बहुत सारे सोध हुए हमारी जो वी से सिच्छा की कलपना पर की गई इसी अधार पर की गई थी जो डिब्यांग बच्चे हैं उनको बिश Wash school में भी से तरीके से विसे सिच्छक के माध्यम से ही सिच्छित करने का हम प्रयास करें लेकिन इसके परीडाम भी नकरात्मक थावित हुए एक सोध के माध्यम से रा बींशन ने यह बताने का प्रयास किया है कि जीन बच्चों को जीन बच्चों से तार पर जो special बच्चे हैं जो निद्वेंग बोच्छे हैं उनको 기 canopy अलग कर के गमचिछित करते हैं तो वो सेचेड़िक रूप से उन्नत होते nächे हैं इसमेंए कोई रास्ता देता है इसमें हमें यह समझना पड़ेगा कि जब हम इन बच्चों को हम सिच्छित करने की कोशिश करते हैं तो समाने बच्चे-चाय साथ समाहिद करके ही करें अगर समाने बच्चे-चाय के साथ समाहिद करके हम सिचिद करते हैं तो इनका जो सरवांगीड भी कास है वह साह सक्रियता से और सुचारो- रूप से और उन्नत होता है उसमें यह समझने का प्रयास करने कि आज का जो करेंट चला है जो समकालिन दोर चल रहा है वह नार्मलाइजेशन का चल रहा है समानी करन का चल रहा है समानी करन क्या होता है यह मिसको समझ लेते हैं समानी करन से ताथ पहर एक वैसे वातावरण से है जिसमें दिव्यांग बच्चे समाने बच्चों के साथ समाने वातावरण में स्वयम को समाहित करने में सच्छा में बना पाएं यह हमारा नॉर्मलाइजेशन लेकिन ये normalization बना देने से normalization की प्रक्रिया को बढ़ाने से क्या दिब्यांग बच्चे सहस्ता से उस समाज में अपने आपको समाहित कर पा रहे हैं यह साइद एक संका का भी सह है चाहिए के सकते हैं कि बाधा का भी सह हम कोशिस कर रहे हैं हमारी कोशिस यह लगतार जारी हैं लेकिन एक तरीके से कह सकते हैं जागरुकता की कमी कहिए या फिर लोगों की निस्क्रियता कहिए या फिर समाज में अभी इन बच्चों की प्रती जो धारड़ा है उसमें अभी बहुत जादा दृड़ता से बदलाव नहीं आया है उसी के कारण आज भी बच्चे समाज में किसी भी रूप में आज भी उपेच्छा का सिकार हो रहे हैं या फिर उपेच्छित किये जा रहे हैं लेकिन हमारी जो नीति निर्माता है उनका ध्यान इस और जरूर जा रहा है वो हमेशाथ संच रहे हैं और रूप में काम भी कर रहे हैं कि इन बच्चों को भी समाने बच् तो को निखारा जाए और इनके अंतर का जो छमता है उस छमता का समाज निर्माण में देश निर्माण में कैसे उपयोग किया जाए इसी रूप को हम और उन्नत करने के लिए विशे सिच्छा के माध्यम से प्रयासरत हैं और प्रयास हम कर रहे हैं इसी कड़ी के साथ मुझे आसा और पूरा विश्वास है कि आपको ये टापिक समझ में आ गया होगा कि वाटीज स्पेशल इन स्पेशल एजुकेशन हम आपके साथ ऐसे हमेशा कुछ छोटे-छोटे बिंदूओं के माध्यम से आपके जो पाठेकरम में जो बिंदूओं हैं उनके माध्यम से आपके की का माध्यम से द manual के एजु के जो बिंदी ये एमेशल इन से आपके जो खूटे एमेशल इन से लाइकर भाणतis को नेचल आपके लिएी ये आपके लिए्साबं हैं